हेलो दोस्तों मैं अंकुर अधारवाल आपका हमारी यूट्यूब चैनल ओपी मार्वल और ग्रेनाइट में स्वाधर पिकारता हूं आज हम आपको वाइट के ऐसे ग्रेनाइट दिखाने वाले हैं जो की साउथ ग्रेनाइट में सबसे प्रीमियम रेंज में आते हैं जिनकी तोड़ी सी ज्यादा होने वाली है बट उनका अगर आप लूप देखेंगे तो जित्ते भी वाइट ग्रेनाइट अपने देखें हैं उसे बहुत अटके होने वाले हैं तो प्लीज ये वीडियो ज़रूर एं तक देखेंगा आपको बहुत एक्जोर्टिक कलर्स इसकी जो तिकनेस लेने वाली है 20 mm इसका जैसे आपके आप साइस देख सकते हैं यह अरूंड शाड़े दस फित इसकी हाइट है इसका लेने का यह बेनिफित है कि आपके फ्लोर पे जोंट बहुत कम से कम आएंगे और जो इतना बड़ा इसका पैटन दिख रहा है आपके पूरा पाटन विजीबल रहेगा इसका जो कलर है वाइड वेस में है और इसकी जो वेंस देख रहे हैं आप डिंग ड्रे में वेंस है जो इसका लुक और एलिगेंट बनाता है अलका सा इसमें परपल टेक्शर देखने को मिलेगा 100% नैचुरल है कोई भी इसमें ट्रीटम तो आप बुकमेच करके भी लगा सकते हैं यह बुकमेच लेट है और अगर आपको रैंडम लगाना है तो रैंडम करके भी लगा सकते हैं अगर हम इसकी यूसेज ही बात करें तो इसको आप फ्लोर पे भी लगा सकते हैं इस्टेस पे भी लगा सकते हैं क्लाइडिंग में लगा से मुल्टी पर्पर्पस प्रॉडेक्ट है रेनाइट होने के वाज़ से इसकी स्थेंद बहुत अच्छे रहने वाली है बाकी कलर से तो यह था चाइना वाइट अपने उडिसा का प्रॉडेक्ट है इसको हम डुब्लिकेट सत्वारियों मार्बल भी करें जो वाइट म इसकी स्थेंद बहुत अच्छे रहने वाली है यह रैंडम वाल है इसमें कोई भी आपका टेक्शर में इस नहीं है इसके अधर साइज देखे तो इसका 10 बाई 6.5 इसका साइज है आप इसका जंबो साइज देखिए बहुत बढ़िया लॉट है 100 परसें यूनिफॉर्म है कोई इसमें ट्रैक नेटिंग कुछ भी नहीं है पर्टिकुलर यह लॉट हम आपको साइज देखिए इसको एफिट का है लॉट है सिंगल लॉट है अगर आपका कोई एक सिंगल फोल और जिसमें 3 साइज देखिए लगनी है सिंगल कलर की तो प्लीज आप इस लॉट को नेटिंगन हुआ कोई त्रीपमें नीकिया हुआ नहीं हुआ हमर इसके यूसकी बात करें यह फ्लोर्रींग में ज्यादा अच्छा लगता है अगर हमार को इस टैस सभाव है और वैसर में दो स्कषक सैपनियों इसमें इस्का अब वाहिआजी कर सकते हैं इसे का फ्राइस जो रहने वाली है 275 रुपीश पर स्वाइफित रहने वाली है नेक्स प्रोड़क्ट जो आप देख रहे हैं यह रिवर वाइट है इसका भी आप पैटन देखिए बहुत यूनिक है अगर नार्मल नाच्रॉल वाइट कलर देके तो उससे कुछ हट के जैसे कि चाइना वाइ पूरा लाइनर पॉलिष प्रडेक्ट फ्रेश आता है और फाइबर नैटिंग नी है 100% क्रेक्ट्री है यूजिविलिटी के हम बात करें तो वैसे तो यह जादा अच्छा लेगा कि इसका जो पैटन देख रहे हैं आप बड़ बड़ा पैटन है इस्टैप्स में अगर अब इसमें देख सकते हैं पैटन के बात करें तो रिवर राइट में हर लॉट का पैटन लगाता है हमारे पास जैंग सो भी है इसका मिनी गैंग सो भी है जो मतब 4-5 पी है और कटर साइज जिसको हम 39 लाश्ट थाइट होगी है सब की यूनिक पैटन से बहुत अच्छे ब जैसे कि अब भी हमने दो प्रोडेक्ट देखे थे चाइना वाइट और रिवर वाइट को टेक्शर पाचन में ते एक हमने देखा तो फोरेश्ट वाइट जैसे हम उसी पैटन का है मगर उसमें जैसे परपल डॉट थे वाइट बेस था उसमें वाइट बेस है और ग्रे ब जैसे करता है और वाइंटी यह मर पर संद्री दोजाशाब अवेलेबल है यह अब रूम में जाते है इस पैटन कम तो यह आप लगा सकते है इस तेस में जहां पर आपको पैटन सम्चाहिए तो आप मार अपलाई कर सकते लिए अप्लाइग कर सकते है किचन काउंटर के लि इसके वाइड वेस के साथ इसमें गोल्ड कलर की वेंज है अभी तक हमने ऐसे टेक्शर अभी भी नहीं देखा है और बहुत अच्छा प्रीम लॉट इवा है भी इसकी जो प्वांटिटी ए राउन हमर पस तीनाजार फूट अवेलेबल है इसका जो टेक्शर है यह जो इस इसमें नहीं किया हुआ है अगर आप वाइड और बेज गोल्ड मिक्स में कुछ जून रहे हैं तो रीवर बोल्ड से बढ़िया कोई ऑप्शन नहीं है अतरवाइस जो आएगा प्योर बेज आएगा या प्योर यलो आएगा यह जो टेक्शर इसका आप देख रहें यह मिक और यलो और गोल्ड होने के साथ कि इसका फिगर थोड़ा साइलेंट है इता लाउड नहीं है कि आपको आखों में चुबे लगने के बाद और पॉरिशिटी फोड़ी बहुत पो रहेगी बद ठीक है ग्रेनाइट है तो मार्बल इसमें शिकायत आने का नांस नहीं है यह बात करें तो इसकी जो प्राइज रहने वाली है तो कि अभी रिवर वाइट नेकाता सेम प्राइस में रहता है और बहुत ही अच्छा प्रोडेक्ट है यह उनिसा का फीवर गोल्ड तो दोस्तों आज हमने जो देखें सबसे बढ़िया पांच लग्जीरियस वाइट ग्रे ना जाना हो ना हमको इंडियन मार्बल में चाना हो और हमारी रेंज 200 से 300 के बीच में और कुछ बढ़िया यूनिक पढ़ना लगा तो यह 500 प्रोडेक्ट अपके घर की फ्लोरिंग के लिए बहुत ही अच्छे चीज है लो मेंटेनेंस प्रोडेक्ट है पूरा प्री पॉलि कराने का घर्चा है हमारी इसमें आपको पॉलिष का फुछ की प्रॉबलम ही है सबसे बड़ी बात यूनिफर्मिटी आती है माल में और इनकी तो फिकनेस आप देखने है तो इसका आपका जो वेस्टेज ऑफ प्लोरिंग का वेस्टेज हो भी कम से कम होगा तो दोस्तों आ आप हमारे चैनल को ऐसे फोलो करते रही है हमारे शोशल नेट्वर्किंग पेज को सब्सक्राइब कीजिए मैं नंबर है डबल सेवन थी सेवन थी वन थी वन थी वन थांक्यू वरी मुच